हेलो दोस्तों आज की वोड़े में हम बात करेंगे how to deactivate facebook account so guys अगर आप पना facebook account को temporary deactivate करना चाहते हो तो please वीडियो का अंतर ज़र देखना so guys इसके लिए आपको अपना facebook id को open कर लेना है open करने गबाद कुछ इस तरह का interface देखने को मिल जाता है so guys यहाँ पे आपको top पे three dot वाल एक option देखने को मिल जाता है so guys आप simply इस पर क्लिक कीजिएगा click करने गबाद कुछ इस तरह का page open हो जाएगा so guys यहाँ पे आपको settings and privacy वाल एक option देखने को मिल जाता है bottom पे so guys आप simply इस पर क्लिक कीजिएगा क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको settings वाल एक option देखने को मिल जाता है सो कैस यहाँ पे आप simply इस पे क्लिक कीजिएगा settings पे इसके बाद यहाँ पे आपको top पे personal account information वाल एक option देखने को मिल जाता है सो कैस आप simply इस पे क्लिक कीजिएगा इसे अब क्लिक करो यहाँ पर आपको तीन ओप्सन देखने को मिल जाता है इसकी बाद यहाँ पर आपको दो ओप्सन देखने को मिल जाता है एक है Memorization Settings, Next है Deactivation and Deletion अभी हमें Deactivate करना है इसकी आप सिंप्ली इस वाले ओप्सन पर क्लिक कीजिगा इसकी बाद यहाँ पर आपको दो ओप्सन देखने को मिल जाता है एक है Deactivate Account और एक है Delete Account इसकी बाद यहाँ पर आपको अपना Password एंटर कर देना है अगर आपको पासवर्ड याद है इसकी बाद आपको पासवर्ड एंटर कीजिगा अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है भूल गया है मैंने इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो अप्लोट किया है चैनल पर आप जारूर जाकर चेकाउट कीजिगा कैसे आप अपना पासवर्ड को देख सकते हैं किस एप्लिकेशन में आपको मिलेगा कैसे आप जाकर जरूर चेकाउट कीजिगा कैसे पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर देना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे रीजन पोचेगा फेसबुक क्यों एकाउंट डेक्टिवेट करना है सो कैसे यहाँ पर आप कोई भी रीजन सिलेट कर सकते हो जैसे कि मैं आप सिलेट कर देता हूँ और कंटिन्यू पर सिलेट कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह का page open हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे आपको blue tick कर देना है और नीचे deactivate my account वाला एक option देखने को मिल जाता है आप simply इस पर click कीजेगा जैसी आप click करोगे आपका account successfully deactivate हो जाएगा और logout हो जाएगा इसी प्रकार से आप अपना Facebook account को temporary deactivate कर सकते हैं So guys thank you for watching this video I hope आपको यह वड़ी पसंद आए होगी So guys वड़ी पसंद आए हो तो please वड़ी लाइक कीजेगा चैनल पर नए है तो please चैनल को जरो subscribe कीजेगा मैं आपसे मिलता हूं next video पर जहीन वन्दे मातरन झाल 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 झाल